नवस्कार मैं हूं मुसकान अजमानी और आप देख रहे है देश का लोग प्रिया चैनल प्राइम टीवी तो यूपी में दो चर्णों में निकाय चुनाव होने हैं जिसको लेकर तमाम पार्टियों के प्रत्याशियों ने अपने दावेदारों की घोशना कर दी है तो वहीं दावेदार अब लगातार लोगों के बीच भी पहुंच रहे थे तो वहीं निर्दलिय प्रत्याशिय भी है जो लगातार चुनावी मैदान में अपना दमखम दिखा रहे थे लेकिन इस निकाय चुनाओं में जनता के मुद्दे क्या है, वो कौन से मुद्दे है जिस पर जनता अपने प्रत्याशी को चुनेगी इस रिपोर्ट के जरी समझने का प्रयास करते हैं निकाय चुनाओं का बजा बिगुल निकाय चुनाओं को लेकर चड़ा सियासी पारा निकाय चुनाओं पर क्या है पार्टियों की प्लानिंग किस रणनीती के तहट काम करेंगी पार्टियां निकाय चुनाओं की सरगर्मी तेज हो गई है सबी पार्टी चुनाओं में अपना दम दिखाने के लिए तैयार हो गई है पार्टियों की निगाहें खासतोर पर महापौर की सीट पर टिकी हुई है पार्टियों ने चुनाओं को लेकर क्या क्या तैयारी की है क्या रणलीती है पार्टियों की जन्ता के बुनियादी मुद्धे पर पूरे करने के लिए शहर से लेकर कजबों और गाउं को बहतर बनाने में इस्थानिय सरकार का एहम रोल होता है इस्थानिय सरकार यानि की महपौर, पार्शत जैसे लोग इलाके के विकास के लिए खूब काम करते हैं विकास की रापर शहर और गाउं को तेजी से दोडाने के लिए कई तरेगी की प्लानिंग की जाती है पानी की समस्या हो तो क्या करना होगा गंदगी और सड़क की समस्या कैसे दूर की जाएगी बात करें पिछले निकाय चुनाओं की तो साल 2017 में नगर निगम की 16 सीटों में से 14 सीटों पर बीजेपी ने कमल खिलाया था और बाकी की दो सीटों पर बस्पा के हाथी ने अपना कदम रखा था लगनों की महापौर की सीट की बात करें तो साल 1995 से 2017 तक इस सीट पर बीजेपी का वर्चस्व रहा है बीजेपी ने लगतार इस सीट पर बाजी मारी है वहीं इस बार बीजेपी ने लगनों की सीट पर सुष्मा खरकवाल पर दाउं लगाया है जबकि सपा ने वंदना मिश्रा पर भरोसा चताया है इसके अलावा बस्पा की शाहीन बानों और कॉंग्रेस से संगीता जैस्वाल चुनावी मैदान में है निकाय की जंद लगनों सीट से मेर प्रत्याशी सुष्मा खरकवाल प्रत्याशी बीजेपी वंदना मिश्रा प्रत्याशी एसपी शाहीन बानो प्रत्याशी बीएसपी संगीता जैस्वाल प्रत्याशी कॉंग्रेस कि अपने बड़े नेताओं से पूछ के चुना जीतने के वाद अपने बड़े नेताओं से पूछ के सब के सला लेकर कहीं मैं काम करूँ तो यह नहीं है जो नगर निगम के जो अस्वतालों की जो हालत है जो जलभराओं की समस्या है जो नालों की सफाई की समस्या है बेशुमार समस्या है आप खुद सारी समस्या जानते हैं और वो सब समस्या एक दिन में नहीं बन कहीं हैं वो इन सालों में फूब गहराती गई हैं क्योंकि लग को देख पाऊंगी तो जनता मुझे पढ़ हैंकि दूसरी बाद आप सब का सही होग मुझे मिलेगा जनता की समस्यां आप उठाते रहते हैं हम आपके संपर्क में निरंतर रहेंगे तो आप मुझे बताते रहेंगे क्या है तो मेरा मारजरशन भी आप करते रहेंगे जनता कर साल 2023 के निकाये चुनाओं दो चरणों में होंगे पहले चरण की वोटिंग 4 मई और दूसरे चरण की वोटिंग 11 मई के होगी जबकि 13 मई को नतीजे आएंगे मेयर और पार्षत के चुनाओ ईवियम और नगर पालिका और नगर पंचायत के चुनाओ बैलेट पेपर के जर्ये कराय जाएंगे यूपी नगर निगाय के 14,684 पदों पर चुनाओ होंगे प्रदेश के 17 महपौर और 1420 पार्षत के चुनाओ ईवियम से होंगे नगर पालिका और नगर पंचायत के पदों पर बैलेट पेपर से मद्दान होगा इसके अलावा चुनाओ आयोग ने समवेधन शील इलाकों में जादा पुलिस रखने के निर्देश दिये हैं नगर पालिका परिशत के 199 अध्यक्ष और 5,327 सदस्यों का बैलेट पेपर से वोट डाले जाएंगे इसके अलावा 544 नगर पंचायत अध्यक्ष 7,178 सदस्यों का चुनाओ भी मत्पत्रों से होगा जनता के मुद्दे बहतर पेजल वेवस्था साफ सफाई का विशेश इंतिजाम दुरुस्ट सडकें और नालिया जल निकासी की होप बहतर वेवस्था तो इस बार निकाय चुनाओं में कौन सी पार्टी अपना जादू चला पाईगी और कौन सी पार्टी अपने बादों के जरी ये जनता को लुभा पाईगी ये तो निकाय चुनाओं के नतीजों के बाद ही पता चल पाईगा आउट्पूट डेस्क प्राइम जीवी फिलाल इसका खुलासा तो 13 माई कोई होगा जब इसके नतीजे आएंगे लेकिन उसके लिए हम सभी को इंतजार करना पड़ेगा कि आखिर जनता की पसंद बन कर कौन उपरा है हमारे इस रिपोर्ट में फिलाल के लिए बस इतना ही देश नरे की दवाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते हैं ये प्राइम टीवी